हमारी Mango ice cream का टेक्सचर बहुत ही क्रीमी है। नमस्कार दोस्तों, Vandna's Kitchen में आज हम Mango ice cream बनाएंगे। Mango ice cream Bina gas jalaye और बिना दूध के ही तैयार करेंगे। तो आइसक्रीम तैयार करने के लिए मैंने एक आम लिया है। ये एक मीडियम साइज़ का आम है। सबसे पहले हमने आम का छिलका चारों तरफ से उतार लेना है। आइसक्रीम बनाने के लिए आप आम के एक पीस को थोड़ा सा चख कर देख लें कि वो कितना मीठा है। अगर वो ज़्यादा मीठा होगा तो हम उसमें Sugar थोड़ी सी कम ऐड करेंगे। अगर आम कम मीठा है तो हमें उसमें Sugar थोड़ी सी ज़्यादा ऐड करनी पड़ेगी। आम के सारे छिलके हमने निकाल लिए हैं। आम के छिलके निकालने के बाद हमने एक नाइफ़ की हेल्प से आम को इस तरह काट लेना है। छोटे छोटे टुकड़ों में हम आम को काटेंगे ताकि ये आसानी से ग्राइंड हो सके। अब Mango को दूसरी तरफ से भी हमने इसी तरह नाइफ़ की हेल्प से निशान लगाते हुए उसी तरह छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। देखिए, इस तरह हमने सारे आम के छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं। अब हम इन्हें एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। सारे आम को हमने ग्राइंडिंग जार में डाल लिया है। जार पे ढक्कन लगाने के बाद हमने इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। हमने इसे इतना ग्राइंड करना है कि आम का कोई भी पीस साबुत ना रहे, सारे अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाएं। आम का पेस्ट तैयार करने के बाद देखिए हमने एक कटोरी मलाई ली है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो इसकी जगह पे आप जो मार्केट में Cream मिलती है आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मलाई को हमने एक बाउल में निकाल लेना है। देखिए ये मेरी दो दिन की मलाई थी। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो Cream भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मलाई को मैं यहाँ पर एक स्पून की हेल्प से इस तरह हिलाते हुए इसे ब्लेंड कर लूँगी। मलाई को आपने ब्लेंडर या फिर मिक्सी की हेल्प से बिल्कुल भी ब्लेंड नहीं करना है, क्योंकि हमने बिल्कुल भी इसका मक्खन नहीं निकालना। हमने सिर्फ इतना ही ब्लेंड करना है कि जो मलाई के बड़े पीस हैं वो अच्छी तरह से बीच में मेल्ट हो जाएं। देखिए मलाई हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अगर इसमें कोई छोटा मोटा पीस रह भी जाएगा तो जब हम इसे आम को बीच में डालकर दोबारा ब्लेंड करेंगे मिक्सी में तो फिर ये सब हो, साथ ही हो जाएंगे। मलाई को हम जार में डाल लेंगे, उसी जार में जिसमें हमने आम का पेस्ट बनाकर तैयार किया था। दो चम्मच के करीब हम इसमें Milk powder ऐड कर देंगे। Milk powder हम इसलिए ऐड करते हैं जो आम में पानी होता है ये उसको सोख लेता है। आधी कटोरी के करीब मैंने चीनी ली है, चीनी इसमें डाल देंगे। चीनी मैंने इसलिए कम ली है क्योंकि हमारा आम भी काफ़ी मीठा है, नहीं तो मीठा ज़्यादा हो जाएगा। थोड़ा सा Elaichi powder डाल देंगे।
थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक मैंने बिल्कुल एक पिंच जितना लिया है। नमक डालने से आइसक्रीम का टेस्ट इन्हेंस होता है। जार का ढक्कन लगाकर हम इस सबको ग्राइंड कर लेंगे ताकि सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और एक फाइन पेस्ट हमें मिल जाए और जो आइसक्रीम हमने जमानी है वो अच्छी तरह से उसका टेस्ट बढ़िया होगा अगर ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। Mango ice cream पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। इस पेस्ट को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। उसी बर्तन में निकालें जिसमें आप आपने आइसक्रीम तैयार करनी है। पूरे पेस्ट को निकालने के बाद हमने इसे अच्छी तरह से बर्तन में बिल्कुल सेट कर लेना है और ये इसके ऊपर एक ढक्कन लगा देंगे ताकि आइसक्रीम के ऊपर कुछ जो बर्फ़ जम जाती है वो ना जमे, इसलिए हम ढक्कन लगा देंगे। पाँच से छः घंटे के लिए हम इसे फ्रीजर में रख देंगे और उसके बाद ही इसको निकालेंगे। Mango ice cream हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। गार्निश के लिए थोड़ा सा Dry fruit हम इसके ऊपर डाल देंगे जो इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और बहुत ही क्रीमी टेक्सचर वाली हमारी Mango ice cream बनकर तैयार हो गई है। ये Mango ice cream हमने बहुत ही कम समय में Bina gas जलाए और बिना दूध का इस्तेमाल किए तैयार कर ली है। बहुत ही easy recipe के साथ और बहुत ही टेस्ट हमारी Mango ice cream बनकर तैयार हो गई है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें।